नमस्कार साथियों, CBVikal iTi गुरु में आप सभी का स्वागत है। हरियाणा का फॉर्म भरने के लिए आईटीआई का कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स लगेंगे तो लिस्ट आपके सामने यहाँ पे दिया गया। ये सारे डॉक्यूमेंट्स जो है अपने पास रखें, तभी जो है आप ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। सबसे पहले दस्तावेज की बात करें तो यहाँ पे देखिए, अपना निजी mobile number, Aadhaar card number और ईमेल आईडी, ये तीन चीज़ आपके पास होना चाहिए, क्योंकि जब आपका आईटीआई में एडमिशन होगा तो इसी मोबाइल नंबर पे और इसी ईमेल आईडी पे आपको इन्फॉर्मेशन मिलेगी कि आपका आईटीआई में नाम आया है या नहीं आया है। मतलब ये कि कोई भी सूचना आपको यहाँ पे इस मोबाइल नंबर पे और ईमेल आईडी पे दी जाएगी, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है, बहुत सोच समझ के अच्छे से ऑनलाइन फॉर्म भरेंगे। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे देखिए, पर, जो है परिवार पहचान पत्र पीपीपी, ठीक है, परिवार पहचान पत्र आपके पास होना चाहिए, ये दाखिले के लिए अनिवार्य है, ठीक है, ये भी दाखिले के लिए अनिवार्य है, यानी जब आपका एडमिशन होगा तो उस टाइम पे ये भी काम देगा। इसके बाद आता है आपका शैक्षिक योग्यता, चाहे आठवीं पास, चाहे दसवीं पास, चाहे बारहवीं पास का प्रमाण पत्र हो, वो आपके पास होना चाहिए। योग्यता एवं आयु निर्धारण हेतु ये जो है काम करेगा, ठीक है। इसके बाद जो है आपका जाति प्रमाण पत्र लगेगा, चाहे आप जिस कैटेगरी के हों, एससी या फिर बीसी, बीसीए, बीसीबी और इसके बाद दिव्यांग श्रेणी में आते हैं तो आपके पास होना चाहिए। ईडब्ल्यूएस के श्रेणी में आते हैं तो आपके पास सर्टिफिकेट होना चाहिए। तो ये जाति प्रमाण पत्र जो है आपके पास होना चाहिए। आरक्षण का लाभ प्राप्त करने के लिए इन सर्टिफिकेट को लगाएंगे तभी जो है आपको लाभ मिल पाएगा। तो ये इंपॉर्टेंट है, ये आपको ध्यान में रखना है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है आपका आठवीं, दसवीं या बारहवीं की अंक पत्र। ये मेरिट के लिए जो है, अब मेरिट सही स्थान प्राप्त करने के लिए आपको ये नंबर जो मार्कशीट है ये आपको जो है लगाना पड़ेगा कि आपका हाई स्कूल में, जैसे मान लीजिए किसी का हाई स्कूल में जो है मान लीजिए सत्तर दशमलव साठ परसेंट है, ठीक है, किसी का मान लेते हैं कि सत्तर दशमलव सत्तर दशमलव मान लेते हैं दो परसेंट है, तो ये जो दो परसेंट वाले हैं पहले इनका नाम नहीं आएगा, पहले इनका नाम आएगा, तब इसके बाद इनका नाम आएगा। तो इसीलिए जो है परसेंटेज के आधार पे आपका एडमिशन होगा, तो यही आप सोच समझ के अपना लगाएंगे। इसके बाद जो है नवीनतम फ़ोटो आपके पास होना चाहिए, फॉर्म में अपलोड करना है तो नवीनतम फ़ोटो आपके पास होना चाहिए, नया फ़ोटो बनवा लीजिए। इसके बाद दोस्तों आपके सामने यहाँ पे अगला डॉक्यूमेंट आएगा, हरियाणा अस्थायी निवास प्रमाण पत्र। आपका डोमाइसिल यानी निवास प्रमाण पत्र आपसे मांगा जाएगा। हरियाणा कोटे के आरक्षण, मतलब आप हरियाणा के निवासी हैं तो आप जो है आ, अपना निवास प्रमाण पत्र लगा दीजिए, आपको छूट मिलेगा। कोई अदर स्टेट का है तो आपको थोड़ा सा बेनिफिट मिल जाएगा उससे। अगला है इसके बाद जो है अपना डेबिट कार्ड के जो है मतलब कि ऑनलाइन आपको पे करना पड़ेगा फीस। फीस के लिए यहाँ बताया गया है कि जो है पचास रुपये एस सी के लिए लगेगा और ठीक है, और आर्थिक रूप से पिछड़े वर्ग जो है उनको सौ रुपये पे करना होगा। ये है दाखिले के फीस, ठीक है। इसके बाद दोस्तों यहाँ पे जो है यहाँ पे अगर कोई इस कैटेगरी में आता है तो आपको ये लगाना जो है लगा सकते हैं, जैसे कि पिता विहीन, जैसे अनाथ वगैरह कोई है, विधवा है, ठीक है, उनके संतानें हैं, तो ये जो है इनमें बेनिफिट थोड़ा सा मिलता है। इसके बाद दोस्तों अगला है यहाँ पे संस्थानों की सूची जहाँ आप दाखिला लेना चाहते हैं, संस्थानों की जानकारी हेतु चयन हेतु। मतलब ये है कि संस्थानों की सूची मतलब ये है कि लिस्ट आपको जो है वेबसाइट पे मिल जाएगी, वहाँ से आप उसे देख लीजिए कौन कौन से कॉलेज में आपको एडमिशन कराना है, ठीक है, वो आपके पास लिस्ट होना चाहिए। इसके बाद जो है व्यवसाय की सूची, ये भी जो है आपके पास होना चाहिए। ये ज़रूरत नहीं है, लेकिन आपको जानना है कि कौन सा ट्रेड हमें लेना है, कौन सा कॉलेज में एडमिशन कराना है, ये आपके पास होना चाहिए। इसके बाद जो अपना खाता नंबर और एफ एस सी कोड, ये दाखिले हेतु जो है स्कॉलरशिप आवेदन हेतु जो है आपको काम देगा, तो ये भी आपके पास होना चाहिए। तो दोस्तों ये कुछ डॉक्यूमेंट हैं, इन डॉक्यूमेंट को जो है आप तैयार रखें और इसी के अकॉर्डिंग जो है आपका ऑनलाइन होगा। बाकी एडमिशन के वक्त भी आप इन्हीं डॉक्यूमेंट को ध्यान में रखेंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.